स्वर्ग और नर्ग कर्म पर निर्पर करते हैं युदिष्टर को छोड़कर चारो पांडव और द्रोपती को नर्ग की प्राप्ती हुई क्योंकि उन्होंने अपने धर्म का पालन सही तरीके से नहीं किया केवल युदिष्टर को ही स्वर्ग की प्राप्ती हुई पूर्वो को स्वर्व की प्राप्ति इसलिए हुई क्योंकि वह सभी यूद में लड़ते वे वीरगती को प्राप्त हुए। जब महाभारत की शुरवात होने वाली थी तब अरजुन और दुरियोदन दोनों ही श्री कृष्ण से सायता मांगने गए। तब शुरियोदन ने नारायनी सेना तथा अरजुन ने शुरी कृष्ण को चुना, श्री कृष्ण की एक शर्त थी कि वही यूद में हतियार नहीं उठाएंगे, तब अरजुन के सारती बनकर अरजुन का मालग दरशन करेंगे। महाभारत के युद समाप्त होने के बाद धर्म स्थापना हुई पांडवों ने 36 साल तक कार्रेभार संभाला इसके पशाद परेक्षित जो अभी मन्यों के पुत्र थे इनको राजपाट संभाल कर स्वर्क की खोज में वन प्रस्थान जाने का निर्ने लिया पांडव मेरु परवत पर चले गए जिसे स्वर्क की सीड़ी भी कहा जाता था जब पांडव स्वर्क प्राप्ति के लिए जा रहे थे तो एक कुत्ता भी साथ हो गया था पांच पांडव द्रोपति और कुत्तों को मिला कर साथ जने हो गए थे सर प्रतम द्रोपती परवत से नीचे गिर गई और मित्ति को प्राप्त हुई पांडव को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि द्रोपती नीचे क्यों गिरी इसको तो हमारे साथ स्वर्व में जाना था यह का जाता है कि द्रोपती को नर्क इसले मिला क्योंकि दौपती का विवा पंडवों के साथ हुआ था लेकिन दौपती केवल अरजुन को ही पूर्णते अपना पती मानती थी पर जब दौपती को पता चला करण भी कुंती की संतान है तो दौपती के मन में करण के प्रती प्रेमभाव आने लगा यह सब दौपती के धर्म का हिस्ता नहीं था इसलिए दौपती को नर्क मिला इसके प्रचा सैदेव की परवत से गिर कर मौत हुई और नर्क की प्रापती हुई बाद नकुल परवत से गिरे और मृत्यू की प्रापती हुई नकल को नर्क इसलिल मिला क्योंकि नकल सबसे सूंधर थे और वे अपने चरित के आयंकार में रहते थे भीम को नर्क की प्राप्ती इसलिए हुई क्योंकि वे खाना-खाने के सबसे ज़्यादा लोबी थे और वे दूसरों की कमजोरियों का आनंग लेते थे अरजुन खुद को दुनिया का सबसे तेज तीरंदाज मानते थे वे अपने से उपर किसी तीरंदाज को नई देखना चाते थे युदिश्टर जब स्वर्क की चीडी तक पहुँचे तो इंदर अपने रत से इंदर को लेने आए युदिश्टर स्वर्क लोग में गए तो वहाँ पर कॉर्वो द्रोन अचार रहा है भीश्व सभी को देखकर इंदर से सवाल पूचा है कि मेरे भाई कहा है इसके पस्चात इंदर युदिश्टर को नर्क लोग लेकर गए और अपने भाई और दुरूपती को दिखाया जब युदिश्टर ने इंदर से पूचा कि कॉर्वो को नर्क क्यों नहीं मिला तब इतन ने कहा कि कॉरो लड़ते वे वेलगती को प्राप्त हो है वे युदिश्टर से हटे नहीं वे अपने कर्म पर एड़े रहे इसलिए उन्हें स्वर्व की प्राप्ती हुई हाला कि ये भी कहा जाता है जब युदिश्टर को इंदर लेने आये तो उन्होंने कहा कि कुता भी मेरे साथ चलेगा काफी देल के बाद जब युदिश्टर अपनी बात पर कायम रहे कि कुता मेरे साथ जाएगा तब यह कुता अपने असली रूप में आ गया जो कि खुद धर्मराज यानि यमराज थे वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करे सब्सक्राइब करे और कमेंट जरूर करे